नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे और मैं हूं सौरभ। दोस्तों, अगर आप अपने जो है फोन में गूगल में यूट्यूब पे सर्च करते हैं how to make money online या फिर work from home jobs, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको दो से तीन ऐसे जॉब्स के बारे में बताने वाला हूं जिन जॉब्स को आप घर बैठे ही दोस्तों कर सकते हैं। एंड अगर आप एक स्टूडेंट हैं, अगर आप एक फ्रेशर हैं, तो आपके लिए और भी ये इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। एंड दोस्तों, इसके लिए आपको कोई भी क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है, कोई भी आपको एक्सपीरियंस की भी जरूरत नहीं है। एंड आप विदाउट इन्वेस्टमेंट, यानी कि आपको इसमें इन्वेस्ट भी नहीं करना है, विदाउट इन्वेस्टमेंट आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फोन के जरिए आप यहाँ जो जॉब्स कर सकते हैं, काम कर सकते हैं एंड जो है आप यहाँ से पैसे अर्न कर सकते हैं। एंड जैसे कि मैंने आपको बोला, अगर आप एक स्टूडेंट हैं, आप फ्री, आपके पास बहुत अच्छा खासा फ्री टाइम सभी बचता है, तो उस टाइम को आप यूटिलाइज कर सकते हैं। उस टाइम पे आप जो है, आप जो है अपने लिए कुछ टाइम निकाल के आप पैसे अर्न कर सकते हैं, ऑनलाइन वर्क कर सकते हैं, वो भी घर बैठे ही। तो वीडियो के साथ बना रहिए, मैं आपको दो जॉब्स के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो आपको वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखना, आपको वीडियो कहीं भी स्किप नहीं करना है। एंड दोस्तों, वीडियो में कुछ भी बताने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, आपको सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस कर लीजिएगा। एंड अगर आपको वीडियो सच में इन्फॉर्मेटिव लगती है तो वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। इधर मेरा आपको टेलीग्राम चैनल दिख रहा होगा, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पे मैं बहुत ही अच्छे अच्छे स्कीम्स एंड लूट ऑफर्स के बारे में बताते रहता हूं, जो कि आपके लिए बहुत ही प्रॉफिटेबल हो सकती है। अब चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन में एंड मैं आपको कंप्यूटर में डिटेल में बताऊंगा कि कैसे इसमें आपको ये कौन सा जॉब है, इसमें आपको काम क्या करना है एंड कैसे अप्लाई करना है। देन इसको अपने मोबाइल फोन से ही कर सकते हैं। मैं लैपटॉप से इसलिए बताता हूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो दोस्तों, यही वो वेबसाइट है टेस्ट बुक एंड ये हमारा जो अभी मैं आपको बताऊंगा ये पहला जॉब है, उसके बाद सेकंड जॉब भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो को आपको ध्यान से देखते रहना है। तो इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दूंगा, तो वहीं से इस वेबसाइट पर आप डायरेक्टली आ सकते हैं। अब हमारा जो पहला जॉब है वो है कंटेंट राइटर। जी हाँ, यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं कंटेंट राइटर। आपको यहाँ पे मतलब आपको जो है इनके लिए कंटेंट लिखना है, मतलब टाइपिंग करना है बेसिकली, एंड टाइपिंग करके आप यहाँ से अर्निंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले पहले दोस्तों आपको पता होगा टेक्स्ट बुक जो है गवर्नमेंट जॉब्स के लिए प्रिपरेशन करवाता है। यानी कि यहाँ पे देखते हैं आप पढ़ सकते हैं यूपीएससी, पीएससी, इस तरह से जो है जो एग्जामिनेशन होते हैं उसके लिए यहाँ पे ये प्रिपरेशन करवाता है। यानी कि एक दोस्तों एक तरह से यहाँ टीचिंग वेबसाइट्स है जहाँ से जो है बहुत सारे जो है स्टूडेंट्स यहाँ पे अपना पढ़ाई करते हैं एंड जो अपने जॉब्स के लिए प्रिपरेशन करते हैं। अब अगर आपको कंटेंट राइटर के लिए अप्लाई करना है तो इसके लिए क्या क्या चीज आपके पास होना चाहिए वो सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सबसे पहले डिटेल्स में दोस्तों आपको यहाँ पे मिलता है कि दस हजार रुपए तक आपको मिल जाएगा। देखते हैं यहाँ पे टेन थाउजेंड पर मंथ है। उसके बाद यहाँ पे ड्यूरेशन सिक्स मंथ्स के लिए, जी हाँ यहाँ पे सिक्स मंथ्स के लिए बोल रहा है दोस्तों। एंड मिनिमम वर्ड्स, यहाँ पे मिनिमम वर्ड्स दोस्तों आपको तीन हजार पर डे, यानी कि आपको तीन हजार वर्ड का कंटेंट लिखना पड़ेगा। देन यहाँ पे जो है आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है।
उसके बाद यहाँ पे वर्क टाइम जो है वो आठ से नौ घंटा है। दोस्तों अगर मैं अपना पर्सनल बात बताऊं तो तीन हज़ार वर्ड से यहाँ पे अगर आपके पास प्रैक्टिस है, आप प्रैक्टिस करते हैं, पहले से कंटेंट राइटर करते हैं या फिर कुछ भी राइट करते हैं, तो यहाँ पे तीन हज़ार वर्ड मिनिमम से मिनिमम दोस्तों आप तीन से चार घंटे में ही लिख लिख सकते हैं। एंड यहाँ पे इनके तरफ से जो टाइमिंग दिया जा रहा है वो आठ से नौ घंटे दिया जा रहा है, यानी कि आप इसको एज अ पार्ट टाइम भी कर सकते हैं, यानी कि अगर आप तीन से चार घंटे भी टाइप करते हैं तो आप तीन हज़ार वर्ड आराम से लिख सकते हैं। एंड उसके बाद आपका जो टाइम है वो बच जाएगा। तो यहाँ पे ये सारा डिटेल्स आपको दिख जाता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ जो हमें मिल जाता है वो जॉब डिस्क्रिप्शन, यानी कि इन जॉब्स के बारे में आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। उसके बाद नीचे थोड़ा सा करेंगे तो यहाँ पे आपको मिलता है सर डिजायर्स स्किल्स। जी हाँ, यानी कि दोस्तों यहाँ पे आपके पास क्या क्या स्किल्स होना चाहिए। तो सबसे जो पहला स्किल है वो है नॉलेज एक्सपीरियंस इन एसईओ। जी हाँ दोस्तों, एसईओ मतलब यहाँ पे आपको थोड़ा मोड़ा एसईओ आना ही चाहिए। अगर आपको थोड़ा सा भी एसईओ पता है तो आप जो है बहुत ही अच्छे से आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। अगर आपको बिल्कुल भी नहीं पता है तो आप यूट्यूब पे जो है पंद्रह बीस मिनट का अगर आप वीडियो भी देखेंगे तो आपको बेसिक एसईओ के बारे में पता चल जाएगा और एक दो दिन ही आप मेहनत करेंगे तो आपको जो एसईओ के बारे में पता चल जाएगा ना, आप एसईओ सीख सकते हैं कि कैसे एसईओ किया जाता है। उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं, ये बोला कि क्वालिटी मतलब आपको जो यहाँ पे कंटेंट लिखना है वो थोड़ा सा अच्छा क्वालिटी होना चाहिए, यानी कि ऐसा वैल्यूएबल कंटेंट लिखना चाहिए ताकि जो भी यहाँ पे आके पढ़े उसको रीड करे उनके लिए वो जो है थोड़ा सा प्रॉफिटेबल या फिर थोड़ा सा जो है यहाँ पे फायदेमंद हो सके, यानी कि उनके लिए जो है काम आ सके। तो उस तरह का आपको यहाँ पे आर्टिकल लिखना है। थर्ड ऑप्शन में है दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे एक्सीलेंट वर्बल एंड यहाँ पे राइटिंग कम्युनिकेशन स्किल्स। जी हाँ दोस्तों, ये जो तीसरा पॉइंट है ये बिल्कुल बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको जो है आपका कम्युनिकेशन स्किल है वो बिल्कुल जो है दोस्तों आपको एक्सीलेंट होना चाहिए, यानी कि अच्छा होना चाहिए लिखने के लिए भी एंड बोलने के लिए भी एंड दोनों लैंग्वेजेस में, चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, आपको यहाँ पे वो थोड़ा सा अच्छा होना चाहिए। और कोई भी जॉब अगर आप यहाँ पे अप्लाई करते हैं कोई भी जॉब में या फिर कोई भी जॉब फाइंड करते हैं तो सबसे पहले जो भी जॉब में सबसे पहले चीज पूछा जाता है वो यहाँ पे excellent verbal and writing communication skill ही पूछा जाता है, क्योंकि ये चीज हर एक जॉब में काम आती है, इसीलिए आपको इसको अच्छा करना है। हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है दोस्तों वो है strong familiar with social platform. जी हाँ, यानी कि आपको सोशल मीडिया चलाना आना चाहिए। जी हाँ, तो ये आजकल के जमाने में सभी कोई को ये पता होता है, व्हाट्सअप, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर वगैरह, लिंक्डइन वगैरह आपको जो है पता होना चाहिए कि कैसे यूज किया जाता है, उसमें कैसे पोस्ट को यहाँ पे जो है कोई भी आर्टिकल को या फिर कोई भी कुछ भी पोस्ट किया जाता है। एंड उसके बाद यहाँ पे जो है और भी आपको डिटेल्स देखने को मिल जाता है। अब आपको इसमें अप्लाई करने के लिए दोस्तों अगर आपको अप्लाई करना है तो ऊपर में यहाँ पे देखते अप्लाई का ऑप्शन मिलता है, इस पे जैसे आप क्लिक करते हैं नीचे जो है आपका फॉर्म निकल के आ जाएगा। सिंपली आपको अपना डिटेल फिल करना है, यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नेम डालना है, लास्ट नेम डालना है, ईमेल आईडी डालना है, फोन नंबर डालना है। आपका अगर रिज्यूमे है कोई तो यहाँ पे रिज्यूमे आप अपलोड कर सकते हैं एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों यहाँ पे ऐसा कोई मेंशन नहीं किया गया कोई चीज कि आपको आपका क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। इसका मतलब है कि अगर आप टेंथ पास भी हैं तो यहाँ से आप जो है यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो सिंपली आपको अपना रेज्यूमे अपलोड करके यहाँ पे सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना है, आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पे सबमिट हो जाएगा। तो दोस्तों ये था पहला जॉब जहाँ पे आप जो है देख सकते हैं यहाँ पे कंटेंट राइट कर सकते हैं। इनका जो ऑफिस है वो नवी मुंबई में है, महाराष्ट्र में। तो आप इस तरह से अगर आप चाहते हैं कि आप कंटेंट राइट करना जानते हैं तो आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं।
अब हमारा जो दूसरा जॉब है दोस्तों, सेकंड जॉब, वो है यहाँ पे इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेटर। जी हाँ, यहाँ पे देखते हैं इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेटर है। तो जैसे कि मैंने आपको बोला कि जो टेक्स्ट बुक वेबसाइट है वो बेसिकली यहाँ पे गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन करवाता है, यानी कि स्टूडेंट्स को जिनको हिंदी नहीं, जिनको इंग्लिश नहीं आता है, तो उनके लिए आपको इंग्लिश वर्ड्स को, इंग्लिश आर्टिकल्स को आपको हिंदी में ट्रांसलेट करना है एंड यहाँ पे पोस्ट करना है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका अबाउट सेक्शन आप पढ़ सकते हैं कि क्या क्या चीज़ का प्रिपरेशन होता है। उसके बाद दोस्तों जॉब डिस्क्रिप्शन में भी आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांसलेटर एंड यहाँ पे टाइप, यहाँ पे and typing English content info Hindi without breaking the context. यानी कि दोस्तों आपको जो है इंग्लिश टाइपिंग भी आना चाहिए, हिंदी टाइपिंग भी आना चाहिए एंड बिल्कुल दोस्तों आपको जो है स्मूथ आना चाहिए, यानी कि आपको टाइप करते करते कहीं रुक जाते हैं या फिर कुछ ऐसे प्रॉब्लम वो नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन में आप ये सारा कुछ पढ़ सकते हैं। हमारा जो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन आ जाता है वो फिर से डिजायर्ड स्किल्स कि आपके पास क्या क्या स्किल्स होना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहला स्किल है वो वेरी स्ट्रॉन्ग यहाँ पे command over writing English and part यहाँ पे practical Hindi, should be comfortable translating यहाँ पे देखते एकेडमिक टर्म्स इन हिंदी, यानी कि आपके पास दोस्तों इंग्लिश टाइप करने का भी बहुत ही अच्छा यहाँ पे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए एंड हिंदी टाइप करने का भी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस होना चाहिए। ये पहला यहाँ पे जो है आपको स्किल होना चाहिए। सेकेंड ऑप्शन में है comfortable typing both English to Hindi, यानी कि वही चीज यहाँ पे फिर से बोल रहा है कि हिंदी एंड इंग्लिश दोनों में आपका जो टाइपिंग स्किल है वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए। एंड थर्ड ऑप्शन में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं typing speed should be great, यहाँ पे ग्रेट एंड ग्रेट देन यहाँ पे 40 वर्ड्स पर मिनट बोथ दोनों लैंग्वेजेस, यानी कि दोस्तों यहाँ पे 40 वर्ड आपको पर मिनट टाइप करने का स्पीड होना चाहिए एंड दोनों लैंग्वेजेस में होना चाहिए। एंड इस तरह से आप लास्ट ऑप्शन भी पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह का आपको स्किल्स आना चाहिए जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप कोई भी जॉब के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको थोड़ा मोड़ा तो स्किल्स आपके अंदर होना चाहिए, तभी कोई भी जॉब के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अब अगर आपको इसमें भी अप्लाई करना, सिंपली वही चीज़ है, आपको अप्लाई पे क्लिक करना है, नीचे आपका सारा डिटेल्स आ जाएगा, सिंपली फिल करना है। यहाँ पे दोस्तों एक इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे निकल के आता है डिस्क्रिप्शन। आपको अपने बारे में बहुत ही अच्छे से लिखना है कि आप क्या-क्या चीज अच्छे से कर सकते हैं, वो सारा कुछ यहाँ पे आपको अच्छे से टाइप करना है। एंड जो आपका रिज्यूमे होगा यहाँ पे अपलोड करना है। एंड सिंपली आपको यहाँ पे नीचे में जो भी बॉक्सेस मिलते हैं यहाँ पे सारा कुछ आपको फिल करके सबमिट एप्लीकेशन पे क्लिक करना। आपका जो सेकंड जॉब है ये भी अप्लाई हो जाएगा। एंड दोस्तों एक से मतलब एक वीक लगता है ज्यादा से ज्यादा, एंड एक वीक के अंदर आपने जो ईमेल आईडी दिया होगा वहां पे सामने से मेल आ जाएगा इनकी तरफ से एंड आपको बता दिया जाएगा कि इस जॉब के लिए आप सुटेबल है कि नहीं है एंड आप इसमें जो है मतलब आपका जो जॉब लगा है कि नहीं लगा है। एंड दोस्तों यहाँ पे जो ये साफ साफ बोलते हैं कि इस जॉब से भी आप टेन से यहाँ पे ten to fifteen thousand per month earn कर सकते हैं। एंड कंटेंट राइटर से भी आप दस हजार रुपए तक महीने का यहाँ पे अर्न कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके लिए मैंने आपको जैसे कि बोला कि आपके अंदर थोड़ा सा मोड़ा कुछ स्किल्स होना ही चाहिए एंड उसके बाद आप बहुत ही आसानी से यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं एंड जॉब करना स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इन दोनों जॉब्स के अंदर अप्लाई कर सकते हैं।
एक दोस्तों यहाँ पे कंटेंट राइटर है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि आप कंटेंट राइट करके पैसे अर्न कर सकते हैं एंड दूसरा आप इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट करके भी अर्न कर सकते हैं। एंड दोनों जॉब्स का लिंक दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहां से भी आप दोनों जॉब्स में जाके अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर करते हुए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड बेल आइकन पर भी प्रेस कर लीजिएगा। चलिए मिलता हूं ऐसे इन्फॉर्मेटिव एंड अर्निंग एप्लीकेशन से रिलेटेड वीडियोस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।